Hello friends, welcome to my channel. मेरा नाम है ध्रुव और आप देख रहे हैं the learners community. आज की वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं 6th semester के पॉलिटिकल साइंस सब्जेक्ट के बारे में, जो कि है अंडरस्टैंडिंग ग्लोबलाइजेशन, मतलब कि वैश्वीकरण की समझ। आज की वीडियो में हम यूनिट 3 के चैप्टर 3 या फिर पार्ट 3 को डिस्कस करेंगे, जो कि है अंतर्राष्ट्रीय आतंकवाद के बारे में। ये आपके जो सिलेबस है इसका लास्ट चैप्टर है। आज की वीडियो में हम इसके बारे में डिस्कशन करेंगे, तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। जो यूनिट 3 का पार्ट 3 है उसको दो पार्ट्स में डिवाइड किया गया है, क्योंकि अंतर्राष्ट्रीय आतंकवाद काफ़ी बड़ा चैप्टर है। ठीक है, तो इसको दो पार्ट्स में डिवाइड किया गया है। फर्स्ट पार्ट में हम बेसिक डिटेल्स को देखेंगे, सेकंड पार्ट में कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स और क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। और अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो पूरा देखें, काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो है आपके लिए। तो जो आपका अंतर्राष्ट्रीय आतंकवाद है उसके बारे में देखते हैं। आतंकवाद शब्द की उत्पत्ति लैटिन भाषा के टेरर और डिटेट्रा से हुई है। लैटिन टेरर शब्द का अर्थ है घबराना, जबकि डिटेटर का अर्थ है भयभीत करना। ठीक है, तो आतंकवाद जो शब्द है, हम हिंदी में आतंकवाद कहते हैं, इंग्लिश में उसे टेररिज्म कहा जाता है। ठीक है, तो जो शब्द है आतंकवाद उसको कहाँ से लिया गया है? लैटिन भाषा के टेरर और डिटेट्रा से लिया गया है। आतंकवाद की अभी भी कोई सार्वभौमिक परिभाषा नहीं है, उपलब्ध नहीं है। मतलब अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर अगर आप आतंकवाद को पढ़ेंगे तो आपको कोई भी एक ऐसी परिभाषा नहीं मिलेगी जो कि आतंकवाद को डिफाइन करती हो। हर किसी व्यक्ति की अलग अलग परिभाषाएं हैं आतंकवाद के लिए। अंतर्राष्ट्रीय आतंकवाद के संबंध में वैश्विक सहमति नहीं है। ठीक है, दूसरा पॉइंट ये आता है कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर आतंकवाद को लेकर कोई भी वैश्विक सहमति नहीं है, मतलब कि पूरा विश्व मिलकर आतंकवाद के खिलाफ नहीं है। कुछ देश जो हैं वो आतंकवाद को समर्थन करते हैं कुछ स्तर तक, कुछ देश आतंकवाद का पूरी तरह से विरोध करते हैं, जिसमें भारत भी एक देश है। अब जब से अलकायदा द्वारा 9/11 का हमला किया गया तब से आतंकवाद को बड़े स्तर पर कड़ी निंदा की जा रही है। ठीक है, जब से 9/11 का हमला, जो कि आपने 12th में भी पढ़ा होगा, 9/11 का जो हमला है उसके बाद से ही बड़े स्तर पर आतंकवाद की क्या करी जा रही है, निंदा करी जा रही है, उसकी अवहेलना करी जा रही है। अंतर्राष्ट्रीय आतंकवाद की उत्पत्ति, तो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर आतंकवाद की उत्पत्ति किस प्रकार होती है? आतंकवाद मानव इतिहास का एक अभिन्न अंग रहा है। डेविड रिपोर्ट के द्वारा 18वीं शताब्दी में ये दावा किया गया था कि केवल धर्म ही आतंकवाद के लिए एकमात्र स्वीकृति प्रदान की है। दूसरा यहाँ पे बताया गया कि जो आतंकवाद है वो एक अभिन्न अंग रहा है मानव इतिहास का। मानव इतिहास में आतंकवाद हमेशा से ही उपस्थित रहा है। ठीक है, दूसरा इसमें बताया गया कि एक रिपोर्ट आई थी, डेविड रिपोर्ट, जो कि 18वीं शताब्दी में आई थी। तो उसके द्वारा एक चीज़ बताई गई थी कि आतंकवाद के लिए केवल एक ही चीज़ है जिसने स्वीकृति प्रदान करी, वो है धर्म। धर्म ने आतंकवाद के लिए स्वीकृति प्रदान करी। प्राचीन समय में मुस्लिम, यहूदी, कट्टरपंथी, हिंदू ठग जैसे समूहों को धार्मिक आतंकी रूप में जाना जाता था तथा इन लोगों का मुख्य कार्य हत्या करना और लोगों पर हमला करना था। ठीक है, तो पुराने समय में अगर हम बात करें तो कुछ जो समूह थे उनको आतंकवादी माना जाता था, जैसे मुस्लिम, यहूदी कट्टरपंथी, हिंदू ठग, इन लोगों को क्या माना जाता था? आतंकवादी गुट माना जाता था, समूह माना जाता था। और ये लोग क्या करते थे? लोगों पे हमला करके उनकी हत्या कर देना, उनके साथ लूटपाट करना और भी जितने भी आतंकी काम होते हैं ये लोग करा करते थे। शीत युद्ध के दौरान इस्लामिक संगठनों के बीच धार्मिक आतंकवाद उभर कर सामने आया। ठीक है, तो शीत युद्ध के दौरान क्या हुआ? इस्लामिक संगठन, ऐसे संगठन जो कि इस्लाम धर्म के आधार पर बनाए गए हों उन्हें इस्लामिक संगठन कहते हैं। ठीक है, तो धार्मिक आतंकवाद के रूप में उभर कर सामने आया। पिछले दशक में अंतर्राष्ट्रीय स्तर के एक ऐसे रूप में, वैश्विक जिहाद के रूप में उभर के सामने आया जिसने आतंकवाद का खतरा काफ़ी हद तक बढ़ाया। ठीक है, तो इस पॉइंट का क्या यहाँ पे मतलब है कि पिछले दशक की बात करें तो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर एक और आतंकवाद का रूप सामने आया जिसका नाम क्या है? जिहाद। ठीक है, जिहाद, जिहाद मतलब लोगों को मारना और उसको जिहाद कहते हैं। ठीक है, तो जिहाद उभर कर सामने आया और इसके तहत आतंकवाद जो है वो काफ़ी बड़े स्तर पर फैल गया। ये एक आतंकवाद का एक नया रूप है। अंतर्राष्ट्रीय आतंकवाद की प्रकृति किस प्रकार की है? तो आतंकवाद एक वैश्विक घटना है जिसमें लोगों के बीच भय उत्पन्न करने के लिए हिंसा का सहारा लिया जाता है। ठीक है, तो अंतर्राष्ट्रीय जो आतंकवाद है वो क्या है? एक वैश्विक घटना है और इसका सिंपल सा काम होता है कि लोगों के बीच में भय उत्पन्न करना, उनको डराना धमकाना तथा उनके भय उत्पन्न करने के बाद अपना काम करवाना। वर्तमान में बहुत सारे आतंकवादी संगठन कार्य कर रहे हैं तथा यह संगठन एक दूसरे से अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भी जुड़े हुए हैं। तो अगर वर्तमान में आप अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर देखेंगे कि कौन कौन से संगठन काम कर रहे हैं, एक्टिव कौन कौन से संगठन है, तो आपको बहुत बड़ी लिस्ट मिल जाएगी। कुछ देश के अंदर के संगठन हैं, कुछ बड़े बड़े संगठन हैं, ठीक है, जो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर एक दूसरे से कनेक्टेड हैं और क्या कर रहे हैं, अपना जो आप कह सकते हैं कि कब्जा किया हुआ एरिया है उसको बढ़ाने के राह में लगे हुए हैं। यह बताना बहुत मुश्किल है कि लोग आतंकी क्यों बनते हैं। आतंकी समूह द्वारा आतंकवादी को स्वतंत्रता सेनानी माना जाता है। ठीक है, तो आतंकी समूह जो है वो कहते हैं कि जो भी हमारा आतंकी व्यक्ति है वो एक क्या है, स्वतंत्रता सेनानी है, ये माना जाता है। उसके बाद निम्न कार्यों को आतंकवादी गतिविधि के रूप में परिभाषित किया जाता है। ठीक है, तो कुछ ऐसे काम हैं जिनको हम आतंकवादी गतिविधि कह सकते हैं। तो वो कौन कौन से हैं? यदि वह कार्य इंसान है, ठीक है, सॉरी यहाँ पे लिखा गया है कि यदि वह कार्य हिंसा या शक्ति का प्रयोग से संबंधित है तो क्या कहलाता है? आतंकवादी कार्य कहलाता है। यदि व्यक्ति और उनकी संपत्ति के विरुद्ध हिंसा और शक्ति का प्रयोग किया जा रहा है तो वो आतंकी कार्य है। यदि सरकार और समाज पर दबाव बढ़ाने का प्रयास किया जा रहा है तो आतंकवादी कार्य है। यदि इन कार्यों से राजनीतिक विचारधारा, चमक और धार्मिक उद्देश्यों को प्राप्त करने का प्रयास किया जाता है तो आतंकवादी है। ठीक है, अगर कोई ऐसी विचारधारा जिसको किसके द्वारा प्राप्त किया जा रहा है, हिंसा के द्वारा, लोगों को डरा धमका के उनके विचारधारा मनवा के अगर काम किया जा रहा है तो ये एक आतंकवादी घटना है। फिर आता है 9/11 के बाद 9/11 के बाद बुश प्रशासन का मानना था कि आतंक के सभी गतिविधियों को ख़त्म करने के लिए अमेरिकी लोगों ने भारी संख्या में उनका प्रशासन का समर्थन किया। ठीक है, तो जब 9/11 का हमला हुआ उसके बाद जब अमेरिका की बारी थी अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर आतंकवाद के लिए कुछ काम करने की, उनको निपटाने की, ठीक है, तो उस समय अमेरिका के लोगों ने भारी संख्या में जो अमेरिकी प्रशासन था उसका पूरी रूप से आप कह सकते हैं कि समर्थन किया, उसका पूरे रूप से उसका साथ दिया। 9/11 के बाद संपूर्ण विश्व में वैश्विक आतंकवाद के विरुद्ध युद्ध करने के लिए एकजुटता और सामान्य धारणा की भावना पैदा हो गई। तो 9/11 के बाद क्या हुआ, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर वैश्विक युद्ध स्टार्ट हो गया। किसके लिए? आतंकवाद के खिलाफ। कोई भी आतंकवादी संगठन हो उसके खिलाफ एक वैश्विक युद्ध आरंभ कर दिया गया और सभी देशों ने मिलकर ये काम किया और इसमें एक भावना भी देखने को मिली। इसी कारण से विश्व स्तर पर राष्ट्र के बीच एकता देखने को मिल रही है। अब आता है अंतर्राष्ट्रीय आतंकवाद के प्रकार। अब कौन कौन से प्रकार हैं? तो पहला आता है राज्य प्रायोजित आतंकवाद। तो मैं आपको इसको सिंपल शब्दों में बताऊं तो किसी देश के अंदर उत्पन्न होने वाला आतंकवादी ग्रुप या फिर आतंक क्या कहलाता है? राज्य प्रायोजित आतंक कहलाता है, आतंकवाद कहलाता है। इससे तात्पर्य है कि एक देश जो कि अपने अंदर आतंकवाद को उत्पन्न कर रहा है, वहाँ पे उसका पालन पोषण कर रहा है, ठीक है, उसको प्रशिक्षण दे रहा है, सारा का सारा असला बारूद दे रहा है, तो वो क्या कहलाता है? राज्य प्रायोजित आतंकवाद कहलाता है। देखें, राज्य प्रायोजित आतंकवाद से अभिप्राय है जब सरकार द्वारा ऐसे अभिकर्ताओं या संगठन का समर्थन किया जाता है जो हिंसात्मक कार्य एवं आतंकी गतिविधियों में लगा हो, तो राज्य प्रायोजित आतंकवाद कहलाता है। ठीक है, वहाँ की उस देश की गवर्नमेंट उन आतंकवादियों को समर्थन कर रही हो, अपने यहाँ रहने की जगह दे रही हो, तो राज्य प्रायोजित आतंकवाद कहलाता है। इस प्रकार के आतंक का सीधा संबंध राज्य की सरकार से होता है तथा उस देश की अर्थव्यवस्था, प्रशासन व्यवस्था को बड़े स्तर पर प्रभावित करता है। ठीक है, तो ये जो आतंकवादी व्यवस्था है ये उस देश की स्थिति को बड़े स्तर पर प्रभावित करती है। फिर आता है दक्षिणपंथी और वामपंथी आतंकवाद। इससे तात्पर्य है कि दो विचारधाराओं के बीच में जब समानता नहीं होती है, अंतर होता है, तब ये आतंकवाद पैदा होता है। ठीक है, दक्षिणपंथी और वामपंथी जो आतंकवाद है ये उस समय का है। यहाँ पे विचारधाराओं के बीच में संघर्ष है। इस प्रकार का आतंकवाद तब देखने को मिलता है जब राजनीतिक विचारधारा में अंतर होता है। 1789 में फ्रांसीसी राज्यसभा में दक्षिणपंथी को सर्वप्रथम ख्याति प्राप्त हुई। वर्तमान में दक्षिणपंथी वामपंथी उग्रवाद की कोई परिभाषा उपलब्ध नहीं है। ठीक है, तो अगर आप वर्तमान में देखेंगे कि दक्षिणपंथी या फिर वामपंथी उग्रवाद की क्या परिभाषा है तो आपको कोई पक्की परिभाषा नहीं मिलेगी। ठीक है, दूसरा कि ये जो दक्षिणपंथी वामपंथी आतंकवाद है ये तब होता है जब एक देश के अंदर दो विचारधाराएं काम कर रही हों, ठीक है, और उनके बीच में क्या हो, मेल ना हो, तब ये विचारधारा, तब ये वाला आतंकवाद पैदा होता है। फिर आता है जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है, वो है धार्मिक आतंकवाद। धार्मिक आतंकवाद से आप नाम पढ़ के ही समझ गए होंगे कि धर्म के आधार पर किया जाने वाला आतंकवाद क्या कहलाता है, धार्मिक आतंकवाद। धार्मिक आतंकवाद एक प्रकार का राजनीतिक हिंसा है जो कि पूर्णतः इस पर विश्वास पर आधारित है कि उन्हें किसी दूसरी दुनिया की शक्ति से आतंक हिंसा करने के आदेश प्राप्त है ताकि उनके विश्वास की विजय हो सके। ठीक है, तो धार्मिक आतंकवाद में वह लोग आते हैं जो कि इस चीज़ पर विश्वास करते हैं कि हिंसा आतंकवाद फैलाने से उनके मरने के बाद उनको क्या नसीब होगी, उनको जन्नत नसीब होगी, उनके विजय होगी। धर्म के आधार पर आतंक फैलाना धार्मिक आतंकवाद के अंतर्गत आता है। धार्मिक आतंकवादी यह मानते हैं कि लोगों को मारकर, हिंसा फैलाकर उनके जीवन के बाद उनको जन्नत प्राप्त होगी। इस प्रकार की अवधारणा धर्म का आतंकवादी रखता है। वैश्विक स्तर पर धार्मिक आतंकवाद बहुत जोर से बढ़ता जा रहा है। ठीक है, तो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर आप देखेंगे तो धर्म के आधार पर जो आतंकवाद है वो बहुत तेजी से बढ़ता जा रहा है। अब आता है वैश्विक आतंकवाद। वैश्विक आतंकवाद से तात्पर्य है आतंकवाद जब राष्ट्र की सीमाओं के पार जा चुका है तब वह हर देश में फैल चुका है। आतंकवाद की कोई सीमा नहीं है। ठीक है, तो वैश्विक आतंकवाद से तात्पर्य है कि वो आतंकवादी संगठन किसी एक देश में आतंकवाद नहीं फैला रहे हैं, मतलब कि वो पूरे देश में पूरे विश्व में आतंकवाद फैला रहे हैं, तो वो क्या कहलाएंगे, वैश्विक आतंकवाद कहलाएंगे। तो जैसे कि पर्यावरण के कुछ मुद्दे हैं वो किसी देश की सीमा तक सीमित नहीं है, उसी प्रकार आतंकवाद भी किसी देश की सीमा तक सीमित नहीं है। ठीक है, आतंकवाद भी आज इस देश में है, थोड़े दिनों बाद ये आसपास के जो पड़ोसी देश है उनमें भी घुस सकते हैं आतंकवादी। ठीक है, तो ये वैश्विक आतंकवाद कहलाता है। फिर आता है आतंकवाद की कोई सीमा नहीं है। जिस प्रकार तकनीकी और प्रौद्योगिकी का विकास हो रहा है, आतंकवाद का भी डर बढ़ता जा रहा है। 9/11 के हमले के बाद संयुक्त राज्य अमेरिका ने अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर कई ऐसी व्यवस्थाओं की स्थापना की जिसने मानव विध्वंस के अधिकारों, हथियारों के प्रसार को रोकने और वैश्विक आतंकवाद के विरुद्ध युद्ध पर बल देने का कार्य किया। ठीक है, तो 9/11 के हमले के बाद अमेरिका ने कई ऐसे संगठनों का स्थापना की जिनका काम क्या था कि मानव विध्वंस, ठीक है, मानव के लिए जो भी हथियार खतरे के हथियार हैं उनका क्या करना, उनकी समाप्ति करना, उनके प्रसार, उनकी बिक्री पर रोक लगाना और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर आतंकवाद के लिए विरुद्ध युद्ध छेड़ना। अंतर्राष्ट्रीय आतंकवाद के कारण क्या है? अंतर्राष्ट्रीय आतंकवाद को घरेलू राजनीतिक अस्थिरता के कारण गृह युद्ध और अंतर्राज्यीय युद्ध प्रारंभ हो सकता है। ठीक है, तो अंतर्राष्ट्रीय आतंकवाद का कारण क्या है? किसी देश में आतंकवाद क्यों पैदा होता है? तो उसके कुछ कारण है, जैसे घरेलू राजनीतिक अस्थिरता, मतलब उस देश की जो राजनीतिक स्थिति है वो बहुत ख़राब है, वहाँ पे किसी भी एक व्यक्ति का आप कह सकते हैं कि वहाँ की स्थिति इतनी ख़राब है कि किसी को भी अपने अधिकार प्राप्त नहीं है। ठीक है, तब वहाँ पे क्या होगा, लोग हिंसा करेंगे और वो आतंकवाद बन जाएगा। गृह युद्ध, ठीक है, देश के अंदर ही गृह युद्ध हो रहा है कुछ संगठनों के बीच में, तो क्या कहलाता है, आतंकवाद वहाँ से उत्पन्न होता है। अंतःराज्य युद्ध, राज्य के अंदर युद्ध हो रहा है, प्रारंभ हो सकता है। राज्य के विकास ना होने के कारण तथा राजनीतिक और आर्थिक विकास ना होने पाने से घरेलू अस्थिरता के कारण बन जाते हैं, जिसका कारण अंतर्राष्ट्रीय आतंकवाद उत्पत्ति हो सकती है। फिर आता है असफल राज्य। असफल राज्य से असफल राज्य में हमेशा संघर्ष, राजनीतिक स्थिति, मानवाधिकार उल्लंघन, तख्तापलट जैसी घटनाएं देखने को मिलती हैं, जिसके कारण वह आतंकवाद को नियंत्रित करने में असफल रहता है। ठीक है, तो असफल राज्य से तात्पर्य है कि एक ऐसा देश जहाँ पे राजनीतिक व्यवस्था तो काफ़ी बेकार है ही, परंतु वहाँ की आर्थिक व्यवस्था भी इतनी अच्छी नहीं है, तो क्या होगा, वो देश आतंकवाद को निपटारा नहीं कर पाएगा और आतंकवाद वहाँ से काफ़ी बड़े स्तर पर बढ़ जाएगा। 9/11 की घटना के बाद संयुक्त राष्ट्र संघ और अन्य देशों की सरकार का मानना है कि उनके द्वारा ही अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा का संकट उत्पन्न हो सकता है। ठीक है, तो 9/11 के बाद क्या हुआ, संयुक्त राष्ट्र संघ और जो बाकी देश है उन्होंने एक बात मानी कि कुछ ऐसे देश जो कि असफल हैं, ठीक है, उन्हीं के द्वारा अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर आतंकवाद को फैलावा मिल सकता है। विचारधारा और मनोवैज्ञानिक अंतर्राष्ट्रीय आतंकवाद को बढ़ाने में महत्वपूर्ण कारण विचारधारा का भी है, क्योंकि अगर दो संगठनों के बीच विचारधारा मेल नहीं खाती तो उनके बीच में संघर्ष हो सकता है तथा यह संघर्ष कुछ समय बाद हिंसक होगा और आतंकवाद का रूप ले लेगा। ठीक है, तो एक देश के अंदर अगर दो विचारधाराएं बड़े स्तर पर काम कर रही हैं और अगर वो विचारधाराएं एक दूसरे से मेल नहीं खाती, ठीक है, तो उन संगठनों के बीच क्या होगा, हिंसा होगी। ठीक है, और हिंसा के साथ साथ वो हिंसा कब आतंकवाद का रूप ले लेगी किसी को नहीं पता। ठीक है, कभी भी कुछ भी हो सकता है। तो इस प्रकार की जो स्थिति है ये आतंकवाद को उत्पन्न करती है। उग्रवादी इस्लामिक संगठनों के प्रसार और मध्य एशिया में अमेरिकी हस्तक्षेप जैसे घटनाओं का व्यक्ति पर काफ़ी प्रभाव पड़ता है, भले ही उनका आतंकवाद संगठन से कोई संबंध हो या ना हो, इसके बावजूद भी उनके देश में आतंकवादी हमले होते हैं। तो यहाँ पे एक अच्छा उदाहरण दिया गया है कि इस्लामिक उग्रवादी, इस्लामिक ऐसे इस्लामिक संगठन जो कि उग्रवादी हैं, ठीक है, जो सिर्फ हिंसा पर ध्यान देते हैं और किसी पर नहीं, ठीक है, उनके प्रचार और मध्य एशिया में अमेरिका का जो हस्तक्षेप है उससे क्या होता है, ऐसे लोगों को भी प्रभाव पड़ता है जो कि आतंकवादी संगठन से मिले हुए तो नहीं है, परंतु उनके जीवन पर भी काफ़ी बड़े स्तर पर प्रभाव पड़ता है। जर्मन राष्ट्र के अल्बेनिया निवासी ने 2 मार्च 2011 को फ्रैंकफर्ट हवाई अड्डे के बाहर अमेरिकी वायुसेना के दो कर्मचारियों को गोली मार दी और दो अन्य लोगों को भी घायल कर दिया। ठीक है, तो अब यहाँ पे क्या हुआ, एक आतंकवादी हमला या फिर आप कह सकते हैं कि एक हिंसा हुई। एक व्यक्ति ने क्या करा, दो अमेरिकी वायुसेना के लोगों को मार दिया। क्यों? क्योंकि अमेरिका उस समय एक प्रकार से आप कह सकते हैं कि उस हिस्से में हस्तक्षेप अधिक कर रहा था, वहाँ के लोगों को परेशानी हुई, उनमें से एक ने गोली मार दी। ठीक है, तो क्या हुआ, उसमें उस आदमी की तो गलती थी ही बड़े स्तर पर, परंतु अमेरिका का जो हस्तक्षेप था वो भी एक बड़ी गलती थी। फिर आता है वैश्विक आतंकवाद का सामना करने के कुछ तरीके। तो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर कुछ ऐसे आप कह सकते हैं धाराएं लाई गई, कुछ ऐसी स्थितियां बनाई गई जिससे कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर आतंकवाद का सामना किया जा सके। तो आतंकवाद का सामना करने के लिए कुछ तरीके निम्नलिखित हैं। पहला आता है, अमेरिका पर 9/11 के हमले की प्रतिक्रिया के रूप में पहली बार नाटो ने अपने सामूहिक सुरक्षा धारा अनुच्छेद 5 को लागू कर दिया। ठीक है, तो ये जो चीज़ें हैं ये आपको ऐसे की ऐसे ही अपने एग्जाम में लिखनी है, आपको ये ऐसे ही पढ़ना पड़ेगा। तो 9/11 के बाद नाटो ने सबसे पहले सामूहिक सुरक्षा धारा को लागू किया जिसका अनुच्छेद 5 था। फिर सुरक्षा परिषद ने 2001 में प्रस्ताव 1373 को पारित किया जिसका अधिकतर मानवाधिकार को प्रभावित करता था। ठीक है, तो सुरक्षा परिषद ने 2001 में एक प्रस्ताव पारित किया, ठीक है, जिसका काम क्या था, अधिकतर मानवाधिकार को प्रभावित करना। फिर आता है, आम सभा ने अपने प्रस्ताव 60/288 के द्वारा संयुक्त राष्ट्र वैश्विक आतंकवाद निरोध रणनीति को पारित किया। तो आम सभा में एक रणनीति पास हुई जिसका नाम था वैश्विक आतंकवाद निरोध रणनीति, जिससे कि अंतर्राष्ट्रीय समुदाय सभी के लिए मानव अधिकार की सुरक्षा की सभी तरीकों का सम्मान कर सके। वहीं दूसरी तरफ आतंकवाद के विरुद्ध संघर्ष में कानून का शासन बुनियादी आधार पर हो। फिर आता है 4 सितंबर 2011 को संयुक्त राष्ट्र संघ ने 29 राज्यों के एक समूह और यूरोपीय संघ ने एक साथ मिलकर वैश्विक आतंकवाद निरोधी मंच की स्थापना की। तो एक मंच की स्थापना की गई जिसका नाम था वैश्विक आतंकवाद निरोधी मंच, ठीक है, और इसकी स्थापना संयुक्त राष्ट्र संघ ने 29 राज्यों और यूरोपीय संघ के साथ मिलकर करी। इसका मुख्य उद्देश्य आतंकवाद को रोकने के लिए वाद विवाद, समीक्षा, सिफारिश का आदान प्रदान तथा संसाधनों की पहचान करना और तकनीकी सहायता के लिए संसाधनों को उपलब्ध कराना था। नेक्स्ट पॉइंट है, सितंबर 2013 में मौद्रिक विज्ञापन को अपनाया गया। इसमें आक्रमण के समय और आपराधिक कार्यवाही के दौरान आतंकवाद के शिकार लोगों को प्रभावी सहायता देना की गारंटी दी गई ताकि आतंकवाद के शिकार हुए लोगों को बेहतर से बेहतर मदद दी जा सके। ठीक है, तो सितंबर 2013 में एक मौद्रिक विज्ञापन को अपनाया गया जिसमें क्या था कि ऐसी जगह जहां पर आक्रमण हुआ है आतंकवादियों का, ठीक है, हमला हुआ है, तो उन जगह पर जाके लोगों को सहायता प्रदान करना, ठीक है, अधिक से अधिक सहायता प्रदान करना। छठा आता है, आम सभा ने 2006 में संयुक्त राष्ट्र वैश्विक आतंकी निरोधी रणनीति को पारित किया था, जिसमें कि उन महत्वपूर्ण मुद्दों का पता लगाना का प्रयास किया गया था जो कि आतंकवाद को जन्म देने के लिए उत्तरदायी हैं। तो 2006 में एक रणनीति पास की गई, ठीक है, उसमें उसका काम क्या था कि ऐसे मुद्दों को पता लगाना जो कि आतंकवाद को उत्पन्न करने में सहायता करते हैं। आता है, आगे आता है, प्रत्येक देश की अपनी क्षमताओं को बढ़ाने चाहिए। ठीक है, तो प्रत्येक देश को अपनी क्षमताओं को बढ़ाना चाहिए जिससे कि आतंकवाद का बड़े स्तर पर सामना किया जा सके।
ऐसे क्षेत्र जहां आतंकवाद की अधिक संभावना हो, सुरक्षा व्यवस्था को अधिक बढ़ाना चाहिए, ठीक है। तो ऐसी जगह जहां पर आतंकवाद की अधिक संभावना है, पहाड़ी इलाके, सपोज करिए अगर हम भारत का उदाहरण लेते हैं, ठीक है, तो पठारी इलाके जो कि पहाड़ की तरफ है वहां से आतंकवादी घुस सकते हैं, ठीक है। रेगिस्तान के इलाकों से अगर आतंकवादी अंदर आ सकते हैं तो वहाँ पर कड़ी सुरक्षा रखनी चाहिए। सेना में अधिक से अधिक स्नाइपर, ठीक है, स्नाइपर्स को भर्ती करना चाहिए जिससे कि आतंकवाद का सामना किया जा सके। फिर आता है गैर राज्य अभिकर्ता या राज्य आतंकवाद, जिसका उदाहरण मैंने आपको ऊपर भी बताया। तो देखिए, गैर राज्य अभिकर्ता या राज्य आतंकवाद से तात्पर्य है कि आतंकवाद एक राज्य के अंदर उत्पन्न होता है तथा वहीं से अपना विकास करता है। तो एक ऐसी आतंकवादी व्यवस्था जो कि एक देश या फिर एक राज्य के अंदर उत्पन्न होती है और क्या करती है, उसी राज्य के द्वारा पालन पोषण उसका किया जाता है, हथियार जितनी भी व्यवस्थाएं हैं सब दी जाती हैं और वो आतंकवादी व्यवस्था पूरे विश्व को प्रभावित करती है। तो वो क्या कहलाती है, गैर राज्य अभिकर्ता या फिर राज्य आतंकवाद कहलाती है। राज्य के अंदर ही आतंकवाद को प्रशिक्षण दिया जाता है, प्रोत्साहन राज्य द्वारा ही प्राप्त होता है। कई बार राज्य आतंकवाद को प्रायोजित करने के लिए प्रत्यक्ष तौर पर शामिल नहीं होता, परंतु फिर भी राज्य आतंकवाद को एक बड़ा हाथ होता है, ठीक है। तो कई बार तो आपको ऐसा देखने को मिलेगा कि राज्य उस आतंकवाद को निपटाना चाहता है, परंतु वही राज्य उस आतंकवाद को बढ़ाने में मदद कर रहा है। यहाँ पे एक उदाहरण दिया गया है, अफगानिस्तान में तालिबान राज्य प्रायोजित आतंकवाद का एक महत्वपूर्ण उदाहरण है, ठीक है। तो अफगानिस्तान देश के अंतर्गत तालिबान एक वो आप कह सकते हैं अंतर्राष्ट्रीय आतंकवादी समूह है जो कि वहीं पे उत्पन्न हुआ, वहीं पे बढ़ा हुआ, ठीक है, और अब वो पूरे विश्व को बड़े स्तर पर प्रभावित कर रहा है तालिबान। तो क्या है, ये राज्य प्रायोजित आतंकवाद व्यवस्था है। राज्य की सीमा के अंतर्गत तालिबान को सभी तरह के आतंकवादी गतिविधियों का समर्थन दिया गया। वहीं ओसामा बिन लादेन को पकड़ते समय जब अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर लोगों ने तालिबान से कहा, सॉरी अफगानिस्तान से कहा कि आप हमारी सहायता करिए ओसामा बिन लादेन को पकड़ने के लिए, तो अफगानिस्तान ने इस मुद्दे को बड़े हल्के स्तर पर लिया, ठीक है, और जो रवैया है वो सहयोगी रवैया नहीं रखा, सहयोग नहीं दिया अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर, ठीक है। तो ये बात दिखाती है कि तालिबान को कौन बड़ा कर रहा है, वो है अफगानिस्तान। अफगानिस्तान तालिबान की मदद कर रहा है बढ़ने में। फिर आता है 9/11। के हमले के बाद अमेरिका ने ईरान, क्यूबा, सूडान और सीरिया को राज्य प्रायोजित आतंकवाद के तौर पर देखा। उसके कारण अमेरिका ने इन देशों पर आर्थिक और सैन्य प्रतिबंध लगा दिए। गैर राज्य अभिकर्ता, गैर राज्य अभिकर्ता की कोई परिभाषा उपलब्ध नहीं है, परंतु यह कहा जा सकता है कि राज्य की शासन व्यवस्था के अलावा भी कई संगठन राज्य के लिए कार्य कर रहे हैं। ठीक है, तो ऐसे संगठन जो कि राज्य की व्यवस्था के अंतर्गत तो नहीं आते परंतु वो राज्य के लिए काम कर रहे हैं, ठीक है, या फिर वो राज्य के खिलाफ काम कर रहे हैं, तो वो कौन कहलाते हैं? गैर राज्य अभिकर्ता कहलाते हैं। वह गैर राज्य अभिकर्ता कहलाते हैं। और समकालीन अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था, विश्व व्यवस्था में कानून पालन के लिए देश के कुछ गैर राज्य संगठन का निर्माण किया है। तो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर क्या हुआ, कुछ ऐसे संगठनों का बनाया गया जो कि क्या करते हैं, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर किसी सरकार के अंदर तो नहीं आते परंतु वो क्या करते हैं, देश के लिए काम कर रहे हैं। तो वो कौन कौन से हैं देखते हैं। एमनेस्टी इंटरनेशनल, ग्रीन पीस, सीमा के परे चिकित्सक, kids care, human rights watch जैसे संगठन शामिल हैं। ठीक है, तो ये जो संगठन है ये आप कह सकते हैं कि अच्छे कामों के लिए जाने जाते हैं। वहीं अपराधी संगठन कौन कौन से हैं? माफिया, कोलंबियन ड्रग्स उत्पादक, Republican Army, Hamas, Hezbollah, al Qaeda भी शामिल है, जिन्होंने गैर कानूनी संगठन और अभिकर्ता माना जाता है। ठीक है, तो ये जो है आपका यूनिट 3 का जो चैप्टर 3 है या फिर पार्ट 3 है उसका पार्ट 1 है, because ये जो अंतर्राष्ट्रीय आतंकवाद है ये काफ़ी बड़ा चैप्टर है। ठीक है, तो इसके आधे जो पॉइंट्स हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स वो आज की वीडियो में हमने डिस्कस करे। कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स और क्वेश्चन हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे, तो आप नेक्स्ट वीडियो का वेट करिए, उसमें आपको नोट्स जो है वो कंप्लीट नोट्स मिल जाएंगे इस चैप्टर के, और नोट्स आपको हमारी वेबसाइट पे भी मिल जाएंगे। आपको वीडियो कैसे लगी आप हमें ज़रूर बताएं। वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, जितना हो सके वीडियो को शेयर करें, हर ग्रुप में शेयर करें वीडियो को। और इससे पहले जितने भी हमारे यूनिट्स हो चुके हैं उनके नोट्स हमारी वेबसाइट पर अवेलेबल है, आप जाके स्टडी कर सकते हैं। आपके एग्जाम्स नज़दीक हैं तो जितना ज़्यादा हो सके नोट्स के साथ साथ आप और भी चीज़ों से स्टडी करिए, because notes में जो कंटेंट है वो इंपॉर्टेंट है, बट आपको एग्जाम में काफ़ी ज़्यादा कंटेंट लिखना पड़ेगा। ठीक है, तो मिलते हैं अगली वीडियो में। Thanks for visiting on my channel guys.